साथियों, इस वीडियो के अंदर अब हम गोलवलकर जी की जो हमें हमारी राष्ट्रीयता की परिभाषा की किताब का दूसरे अध्याय के बारे में बात करेंगे। दूसरा अध्याय के अंदर वो मुख्य रूप से जो पांच तत्व हैं राष्ट्र बनने के, उन पांचों तत्वों के आधारों को समझाते हैं। पांच विशिष्ट कारकों को बिना अपना मूल स्वरूप खोए मिलाकर एक समग्र के निर्माण से बनता है। ये प्रसिद्ध पांच एकताएं हैं। एक भौगोलिक यानी देश होना चाहिए, नस्ली मतलब एक नस्ल होना चाहिए, एक धार्मिक मतलब एक धर्म होना चाहिए, सांस्कृतिक मतलब संस्कृति होना चाहिए और भाषाई मतलब एक भाषा होना चाहिए। ये पांच आधार तत्व हैं जिनसे वो राष्ट्र बनेगा। उसके बाद फिर अलग-अलग तरीके से समझाते, पहले देश के बारे में बताते हैं। किसी भी नस्ल के एक राष्ट्रीय जीवन जीने के लिए यह अनिवार्य है उसके पास अपना एक भूभाग हो। ये पेज नंबर बावन पे लिखते हैं। तिरपन पे लिखते हैं, जहां प्राचीन राष्ट्र अपनी मातृभूमि खोने के परिणाम स्वरूप अपनी राष्ट्रीयता से वंचित हो गए। यहूदियों का ये उदाहरण देते हैं कि यहूदी एक संपन्न राष्ट्र थे, मगर उनका कोई भूखंड जो था वो दूसरों ने जीत लिया। इस कारण से उनका भूखंड नहीं होने के कारण से वो नस्ल तो हैं मगर उनका कोई देश नहीं है। इसी तरीके से वो पारसियों के बारे में उदाहरण देते हैं और ये कहते हैं कि एक नस्ल के लिए एक देश जरूरी है, जगह जरूरी है, भूखंड जरूरी है। मगर वो कहते हैं कि यहूदी और पारसी ये राष्ट्र नहीं है और यहाँ करके हमारी जो यहाँ की जो नस्ल है, यहाँ का जो राष्ट्र है, उसमें विलीन हो गए। पचपन नंबर पेज पर अंत में लिखते हैं, जनगण के लिए राष्ट्र होने तथा उस रूप में रहने के लिए एक पुश्तैनी भूभाग, एक निश्चित गृह राज्य जिसमें समुदाय का अविभाज्य रिश्ता जुड़ा हो, अनिवार्य है। हमारा हिंदुस्तान जो है, भौगोलिक जो क्षेत्र है, भूभाग है, इसको वो कहते हैं कि ये हिंदुओं का भूभाग है और राष्ट्र बनने के लिए भूभाग बिल्कुल अनिवार्य शब्द है। दूसरा बात करते हैं नस्ल के ऊपर। एक नस्ल एक ऐसे समाज की विरासत थी जिसके पास एक साझा रीति रिवाज, साझा भाषा, गौरव और विनाश की साझा स्मृतियां थीं। संक्षिप्त में यह एक समान उद्भव स्रोत वाली ऐसी आबादी थी जिसकी एक साझा संस्कृति है। एक प्रकार की जाति यानी राष्ट्र के लिए यह महत्वपूर्ण अवयव है। इस तरीके से नस्ल को जो है वो प्रमुख रूप से एक नस्ल होना राष्ट्र के लिए अनिवार्य है, ये सत्यापित करते हैं। आगे भी कहते हैं कि यदि वो कोई विदेशी मूल के नस्ल के भी हैं तो उनको जो यहाँ की स्थानीय मूल नस्ल है उसके अंदर घुल मिल जाना होता है। छप्पन नंबर पेज पर लिखते हैं, नस्ल राष्ट्र का शरीर है और इसके पतन के साथ ही राष्ट्र का अस्तित्व भी समाप्त हो जाता है। यानी नस्ल को एक राष्ट्र के लिए मूल कारक के रूप में स्थापित करते हैं। अब धर्म और संस्कृति के बारे में आते हैं। जहाँ धर्म लोगों के जीवन का, उनकी सांसों का निर्माण करता है, जहाँ व्यक्तियों और एक समग्र के रूप में समाज की हर क्रिया धर्म से संचालित होती है, वे ऐसे हो जाते हैं मानो एक ही हो। संस्कृति चूँकि युगों से चली आ रही रीति रिवाजों, परंपराओं, ऐतिहासिक एवं दूसरी परिस्थितियों और सबसे खास तौर पर धार्मिक विश्वासों और उनके जुड़े दर्शन के सामाजिक मानस पर पड़ने वाला समेकित प्रभाव होती हैं, जिसे एक विशिष्ट नस्ली चेतना का निर्माण होता है और यह सीधे मुख्यतः उस धर्म का और दर्शन का परिणाम होता है, जो पीढ़ी दर पीढ़ी नस्ली चेतना पर अपनी विशिष्ट छाप के साथ सामाजिक जीवन को नियंत्रित करता है और गढ़ता है। बताते कि नस्ल को जो जीवन जीने की उसकी पद्धति है, धर्म और संस्कृति उसकी सारी चीजों को बनाता है, गढ़ता है और आगे बढ़ाता है। ये संतावन नंबर पेज पे लिखते हैं, दूसरी तरफ हिंदू स्थान में धर्म एक सर्वसमावेशी पहचान है। यह हमारी नस्ल के जीवन में सदा सर्वदा के लिए गुथा हुआ है और एक प्रकार से उसकी आत्मा का निर्माण करता है। हमारे लिए जीवन का प्रत्येक कार्य, चाहे वह व्यक्तिगत हो, सामाजिक हो, एक धार्मिक निर्देश है। हम युद्ध करें या शांति की स्थापना या कलाओं या शिल्पकला में संलग्न हो, संपत्ति एकत्र करें या उसे दान करें, और यहाँ तक कि हमारा जीवन जीना और मरना भी धार्मिक निर्देशों के अनुरूप होता है। हम वह हैं जो हमारे पावन धर्म ने बताया, हमारी नस्ली भावना हमारे धर्म की संतान है और इसलिए हमारे लिए संस्कृति और कुछ नहीं बल्कि हमारे धर्म का उत्पाद है। ये नस्ल, धर्म और संस्कृति के कनेक्शन को समझाते हैं। मेरे को लग रहा है इस तरीके से लिखा हुआ है कि आपको सब चीज़ें ये आसानी से समझ में आ रही होंगी। आगे अंठावन नंबर पेज पर ही लिखते हैं, एक समान प्रवृत्ति बन गई है कि धर्म एक व्यक्तिगत प्रश्न है। ये कांग्रेस के बारे में बोल रहे हैं, जो धर्मनिरपेक्ष की अवधारणा दुनिया में आई थी उसके बारे में बोल रहे हैं, और इसका सार्वजनिक तथा राजनीतिक जीवन में कोई स्थान नहीं होना चाहिए। यह प्रवृत्ति धर्म की एक गलत अवधारणा पर आधारित है और यह उन लोगों के दिमाग की उपज है जिनके पास अपना कोई कहने लायक धर्म नहीं है। गोलवलकर और सावरकर राजनीति को धर्म का हिस्सा मानते हैं, यानी धर्म से ही राजनीति संचालित होगी।
राजनीति क्या करेगी या धर्म और उसकी नस्ल तय करेगी। और यही बात कह करके वो धर्मनिरपेक्ष की अवधारणा के सिद्धांत का विरोध करता है। एक और सवाल है, आधुनिक समाजवादी सिद्धांत पूरी तरीके से धर्म को नकारता है। समाजवादी व्यवस्था कम्युनिस्टों के बारे में बोल रहे हो। इस सवाल को हम आगे के लिए सुरक्षित रखते हैं। चलते चलते हम सिर्फ इतना कहेंगे कि अपने किसी भी रूप में समाजवाद राज का सिद्धांत है और राष्ट्रीयता पर अब यह कोई विचार नहीं करता। यह हमारे विषय वस्तु से बाहर की चीज़ है, इसलिए फिलहाल इसे अपने हाल पर छोड़ दे रहे हैं। पांचवा और आखिरी जो है वो है भाषा। भाषा के बारे में वो लिखते हैं, हर नस्ल अपने देश में रहते हुए अपनी खुद की भाषा विकसित करती है, जिससे इसकी संस्कृति, इससे के धर्म, इसके इतिहास और इसकी परंपराओं का प्रतिबिंबन होता है। इस पर कोई दूसरी भाषा थोपना खतरनाक है। यह एक नस्ली भावना की अभिव्यक्ति है, जीवन के राष्ट्रीय ताने बाने की अभिव्यक्ति है। हर शब्द अभिव्यक्ति का हर भाव राष्ट्रीय जीवन को प्रदर्शित करता है। एक राष्ट्र से उसकी भाषा छीन लो, इसका पूरा साहित्य उसके साथ छिन जाएगा और इस प्रकार से राष्ट्र के अस्तित्व का अंत हो जाएगा। और अंत में बोलते बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं कि जिन्होंने अपनी भाषा को, नस्ल को, धर्म को, संस्कृति को खोया, इसमें से किसी एक को भी खोया तो भी वो राष्ट्र जो है पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। उनने जो बोला है किताब में जो मुख्य मुख्य तथ्य हैं उनको आपके सामने मैंने रख दिया है। अब साथियों हमको कुछ तथ्यात्मक सवाल हैं जो करने हैं, क्योंकि वो करना जरूरी है। एक दर्शन के रूप में, एक विचार के रूप में ये चर्चा बहुत सारे देशों में चली, दुनिया के बहुत सारे देशों ने इस तरीके से राष्ट्र बनाने की कोशिश की, मगर जो विकास क्रम है, विकास क्रम सारी चीजों को बदलता है। जो वर्तमान परिस्थितियां होती हैं वही एक दिशा निर्धारित करती हैं। राष्ट्र बनने का ये नस्ली चेतना के आधार पर जो राष्ट्र बने, वो राष्ट्र बने बहुत दिनों तक के नस्ली चेतना के आधार पर राष्ट्र रहे, वो राष्ट्र राजाशाही व्यवस्था के साथ खत्म हो गए। राजाशाही व्यवस्था और राजाशाही व्यवस्थाओं के पहले जो भी व्यवस्थाएं थीं वो धर्मों से संचालित होती थीं, एक नस्ल के अपने विचार से संचालित होती थीं। मगर आज हम जो बात कर रहे हैं, आज राजाशाही व्यवस्था का अंत हो गया है, नया जनवादी लोकतांत्रिक व्यवस्था आ गई है।
आज स्वतंत्रता, समानता, भाईचारे की बात हो रही है। आज लोकतंत्र से, संविधान से राज व्यवस्था को चलाने की बात हो रही है। आज कोई राजा राज्य नहीं चला रहा है। ये सारी जो परिस्थितियाँ बदली हैं, इस आधार पर राजसत्ता का चरित्र भी बदलता है। यही चूक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सहित सारे नस्ली चेतना के दुनिया भर के जितने विचार करने वाले लोग हैं, वो यही चूक सब जगह करते हैं। इसलिए मुसोलिनी और हिटलर खत्म हो गया। थ्योरी बनाना बहुत आसान है। थ्योरी क्यों बनाई जाती है? ये थ्योरी आदमी के, मनुष्य के दिमाग को कंट्रोल करने के लिए डिजाइन की जाती है। सावरकर जी ने और गोलवलकर जी ने बहुत अच्छी थ्योरी डिजाइन की है, मगर ये थ्योरियाँ दोनों की वास्तविकता से परे हैं। सबसे पहले हम देश के बारे में बात करते हैं, भूभाग के बारे में बात करते हैं, भौगोलिक भाग के बारे में बात करते हैं। हमारा देश का इस तरीके का भूभाग है, ऊपर एक तरफ हिमालय है, नीचे पूरी तरफ समुद्र है, एक ही हिस्सा है जो खुला हुआ है, जो दुनिया से जुड़ा हुआ है, वो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ये वाला इलाका जो अरब अरब देशों की तरफ जाता, ईरान की तरफ जाता। हमारा देश भौगोलिक रूप से, प्राकृतिक रूप से वैसे ही सुरक्षित है, किसी भी तरफ से कोई भी व्यक्ति आ नहीं सकता। इसलिए हमारे देश के अंदर जितने भी लोग आए, विदेशी ताकतें जो भी आए, जो भी हमला करने के लिए, लूटने के लिए हमारे देश में आए, सारे लोग केवल इसी रास्ते से आए। कौन से रास्ते से? अफगानिस्तान, पाकिस्तान, पंजाब, सिंध, ये वाला जो रास्ता है, इसी रास्ते से आए। इसलिए हमारे देश के अंदर आर्य भी इसी रास्ते से आए। जो ये थ्योरी है ना कि आर्य बाहर से आए, ये विश्लेषण ये बिल्कुल स्थापित कर देता है, क्योंकि आर्य सबसे पहले कहां आए? सिंधु नदी के पास। सिकंदर भी वहीं से आया था, मुगल भी वहीं से आए थे, जो विदेशी यवन हैं, हूण हैं, पाषाण हैं, जो भी चीन के जो शासक आए थे, जो भी आया, सभी लोग इसी एक ही रास्ते से आए थे। इस बात को अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। इसलिए इस भूभाग पर दुनिया के किसी भी राजा ने या किसी भी ताकत ने कब्जा नहीं कर पाया। आर्य भी जब आए थे शुरुआती दौर में, तो उन्हों-, उन्होंने भी सिंधु नदी के पास बसे वो काफी टाइम तक। उसके बाद से उन्होंने जो विस्तार किया, आर्यवर्त जो पहला बनाया था, उसकी सीमा उत्तर प्रदेश या मध्य प्रदेश आखिरी तक मान लो, नीचे जो भारत है, साउथ का जो भारत है, इस भारत की तरफ आर्य नहीं जा पाए थे। मगर इसमें समझने की बात यह है कि हमारा जो भूभाग है वो नस्ली चेतना से सुरक्षित नहीं रहा। हमारे भूभाग का प्राकृतिक स्ट्रक्चर इस तरीके से है, हम इस भूभाग पे सुरक्षित रहे, जो भी रहा वो सुरक्षित रहा। आर्य विदेशी नस्ल है, ये बिल्कुल सत्यापित है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। हमने दर्शन दिग्दर्शन का जो राहुल सांकृत्यायन जी की किताब उसको भी आपको पढ़ाया दिया है। हमने सावरकर ने भी जो बोला है, मगर गोलवलकर उस बात को घुमाने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस भूभाग पर केवल आर्य नहीं है, आर्य का नस्ल का भूभाग नहीं है ये। ये आर्यों के अलावा अनार्य जो यहाँ पे पहले से सिंधु घाटी सभ्यता के पास भी एक पूरी व्यवस्था थी, उसके अलावा हमारे देश के अंदर एक पूरी एक नस्ल थी, पूरी व्यवस्था थी, जिस, जिससे लड़ लड़ के इन्होंने उस व्यवस्था को खत्म किया। इसलिए जो आरएसएस का थोपना चाह रहा कि केवल आर्यों का ये भूभाग है, आर्यों का ये भूखंड है, ये मातृभूमि आर्यों की है, जो बहुत सारी थ्योरी कर दी है उन्होंने आर्यों के हिसाब से, ये जबरदस्ती स्थापित कर रहे हैं कि यहाँ पे ये, ये भारत भूमि आर्यों की है। ये भारत भूमि आर्यों की नहीं है, इस भूमि पर आर्यों ने कब्जा किया है। इसलिए ये जो फार्मूला है इनका कि केवल आर्यों का ये भौगोलिक भाग है, ये सत्य नहीं है। ये आर्यों के अलावा असल में ये अनार्यों का भूभाग है। आर्यों ने इस भूभाग पे कब्जा किया है। इसलिए जो आर्य नस्ल है वो इस, इस भूभाग की जो मालिक अपने आप को बोल रहे हैं, जो हिटलर मालिक बोलता था, ये जबरदस्ती इस भूभाग का मालिक बनने का कोशिश कर रहे हैं। इसलिए आरएसएस का जो पहला दावा है गोलवलकर का, ये दावा पहला सच नहीं है, सत्य नहीं है, जो तथ्य मैंने आपके सामने रखे हैं। अब हम दूसरे हिस्से पे आते हैं, वो है नस्ल। नस्ल के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको नस्ली चेतना के जो तीन चार वीडियो डाले हैं उनको आप जरूर सुन लीजिए, क्योंकि नस्ल का संबंध कहाँ से आर्यों से करते हैं गोलवलकर और सावरकर। हिंदू राष्ट्र की अवधारणा में मूल नस्ल आर्य है। आर्यों की जो नस्ल है वो सबके ऊपर थोप रहे हैं। वो ये कहते हैं कि जो आर्यों का रक्त है वही सबके धमनियों में बह रहा है। वो आखिरी में कहते हैं कि घोषणा करो कि आर्यों का खून हमारी धमनियों में बह रहा है, हम आर्यों के वंशज हैं, घोषणा करो, जबरदस्ती करते हैं। तब की आर्यों की नस्ल एक समय में हमारे देश में आई। जब ये नस्ल आई तब भी इनका टकराव हिंदू सभ्यता के आजू बाजू जो भी बस्तियां थी उनको हरा करके उन पे कब्जा कर लिया। कब्जा करने के बाद में उनका जो नस्ल था उनको इन्होंने अपने साथ शामिल कर लिया। मगर मैं कह रहा हूं कि खून मिश्रित हुआ, जिस रक्त का, शुद्ध रक्त की बात आर्य कहते हैं, इस बात को ध्यान रखना। आर्यों ने भी उनकी महिलाओं के साथ बच्चे पैदा किए होंगे, जो वहां की मूल नस्ल थी उन्होंने भी उनकी महिलाओं के साथ बच्चे पैदा किए होंगे। ये कोई रोक नहीं सकता, ये नेचुरल सिस्टम है ये। इसलिए पहले तो ये नस्ल जो रक्त है आर्यों का उसके साथ मिक्स हुआ, उसके बाद से ये जो नस्ल जो आर्यवर्त बना, इसमें जितने भी यहाँ पे राजा थे, जितनी भी यहाँ पे बस्तियां थी, उनके साथ इनका टकराव हुआ। उस टकराव में ये उनको जीतते गए और उनको अपने साथ शामिल करते गए। बहुत सारे इतिहासकार बताते हैं कि शूद्र वर्ण में उनको शामिल किया ताकि वो ब्राह्मणों की और क्षत्रियों की नस्ल में खून मिक्स ना हो जाए। और फिर ये व्यवस्था बनाई कि हर जात को अपनी जात में और गोत्र में शादी करनी है। इसलिए उन्होंने कहा कि जो शूद्र हैं वो शूद्रों में ही शादी करेंगे, जो ब्राह्मण है वो ब्राह्मणों में ही शादी करेंगे, ताकि खून जो है, रक्त जो है वो मिक्स ना हो जाए। इसलिए ये सिस्टम बनाया। वो इस सिस्टम से उन्होंने स्थापित किया है कि ब्राह्मण जो है और क्षत्रिय ये शुद्ध रक्त है नस्ल का। इसलिए उन्होंने एक बनाया था, मैंने अनुलोम और प्रतिलोम व्यवहार समझाए हैं। उसमें ये व्यवस्था थी कि ब्राह्मण किसी भी वर्ण के साथ शादी कर सकता है, वो क्षत्रिय की पुत्री के साथ शादी कर सकता है, वैश्य की पुत्री के साथ शादी कर सकता है, शूद्र के साथ तो कर ही सकता है। इस ये बिल्कुल प्रचलन में था, इसको वो रक्त शुद्धिकरण कहते थे। क्षत्रिय भी वैश्य और शूद्र की कन्या के साथ शादी कर सकता है, मगर जो शूद्र है वो ब्राह्मण की लड़की के साथ शादी नहीं करा सक, कर सकता है, उसका सर काट दिया जाएगा, उसको खतरनाक दंड दिया जाएगा। उसी तरीके से वैश्य भी ब्राह्मण की लड़की के साथ शादी नहीं कर सकता है। इस तरीके का जो ये पूरा स्ट्रक्चर था, ये किसके लिए बनाया था आर्यों ने, कि वो अपनी रक्त की शुद्धता को बना के रखना चाहते थे। नस्ल का संबंध काय से जोड़ा? रक्त से जोड़ा। इसलिए मैं ये कह रहा हूं कि जब ये सब मिक्सअप हुआ तब भी रक्त के संबंध मिक्सअप हुए। जैसे मनुस्मृति में समझाया गया है कि जो ब्राह्मण ने शूद्र की लड़की से शादी की और उसका जो पुत्र पैदा हुआ उसको चंडाल कहा गया। इस तरीके से चंडाल एक नई जाति पैदा हो गई। इस तरीके से बहुत सारे संबंध हुए और संबंधों से नई नई जाति पैदा हुई। फिर आर्यों ने कहा कि वो जाति के अंदर ही विवाह करने हैं, मतलब जब भी एक गड़बड़ हुई तो खून मिक्स हुआ तो उन्होंने एक नया सिस्टम बनाया ताकि ये रुके। तो वहां भी तो नस्लें मिक्स हुई हैं, खून मिक्स हुआ है, तो यहां पे जो आर्य और अनार्यों का जो खून था वो भी मिक्स हुआ है। ये ध्यान रखना है। इसलिए नस्ल का एक खून का जो सिद्धांत है या आर्यों का सिद्ध नहीं होता।
और उसके बाद से क्या हुआ हमारे देश में? यमन आए, हूण आए, शक आए, बहुत सारे लोग आए और ये आकर के हमारी यही इन्हीं आर्यों की संस्कृति में विलीन हो गए। ये लड़ाके थे। तो इन्होंने भी तो यहाँ शादियाँ की, इन्होंने भी तो पंडितों, क्षत्रियों और वैश्यों की पुत्रियों से शादियाँ की, उनसे जो पुत्र पैदा हुए वो राजपूत हुए। राजपूत वर्ण व्यवस्था में नहीं है, ध्यान रखना ये। राजपूत वर्ण संकर हैं और राजपूत इन्हीं इन्हीं लोगों से पैदा हुए हैं। जो ये विदेशी लड़ाके थे उनसे उनका और यहाँ की जो कन्याएँ थी उनसे जो पुत्र पैदा हुए ये राजपूत जाति पैदा हुई हैं। तो ये खून मिक्स नहीं हुआ है। राजपूतों के अंदर किसका खून है? तो इस तरीके से जो विदेशी नस्लें हमारे देश में बहुत सारी, उनका भी खून रक्त मिक्स हुआ है। उसके बाद पहले अरब अरब वाले आए, उसके इस्लाम शासक आए, उसके बाद से फिर मुगल आए। तो ये तो बहुत टाइम तक यहाँ पे रहे। हमारे देश की जो बहुत सारे लोग उसमें शामिल हुए, इस्लाम धर्म में नहीं शामिल हुए तो भी ये शासक के रूप में थे। ऐसा हुआ है कि मुस्लिम राजाओं ने हिंदू कन्याओं से शादी की है, ठीक है, इसका तो ऑलरेडी मुगलों ने तो बहुत सारे लोगों ने की है, राजपूतों की कन्याओं से शादी की है। तो ये साला ब्लड जो है मिक्स हुआ है ना। इस तरीके से यदि हम पूरी जो जो ब्लड की जो खून रक्त की शुद्धता की जो आरएसएस बात करता है, निरंतर विकास क्रम में रक्त हमारे देश का जो रक्त है, जो मनुष्यों के अंदर, वो मिक्स हो गया है। इसलिए हमारे देश की जो नस्ल है वो मिक्स रक्त वाली है। ये आर्यों की ये खून की नस्ल नहीं है। वो आर्यों का रक्त शुद्धिकरण का जो अभियान था वो अभियान बहुत पहले खत्म हो गया। आजादी के आंदोलन के पहले तक चला। केरला में एक नंबूदिरीपाद ब्राह्मण थे जो जिनके युवाओं को रक्त शुद्धिकरण के लिए नियुक्त किया जाता था और जिसका भी शादी पहले होता था उनका पहला बच्चा वो नंबूदिरी ब्राह्मण से पैदा करवाना होगा। ये रक्त शुद्धिकरण था। मगर ये रक्त शुद्धिकरण बंद हुआ। वो हमारे देश में आजादी के साथ में बाकी जो नस्लें हैं वो मिक्स हुई हैं। इसलिए जो शादी वाला बंधन है ये आप समझ गए होंगे कि शादी जाति में करना उसके पीछे का लॉजिक क्या है। पूरा इतिहास को जब हम समझते हैं, देखते हैं इस तरीके से, तो हम ये पाते हैं कि हमारे देश के अंदर एक सामूहिक कल्चर है। और इसलिए इस कल्चर को अभी धर्म और संस्कृति में बताता हूं मैं कि हमारे देश में इसलिए कई तरीके की नस्लें हैं। जैसे हमारे भारतीय दर्शन के विकास क्रम में बौद्ध दर्शन पैदा हुआ, तो बौद्ध दर्शन के जो लोग हैं उनका भी तो अपना एक स्ट्रक्चर है पूरा। महावीर दर्शन पैदा हुआ, महावीर दर्शन का भी तो अपना एक नस्ल है जो जैन धर्म के नाम पे है।
बौद्ध धर्म के नाम पे जो लोग हैं, उनका भी तो एक नस्ल है। सिख धर्म जो पैदा हुआ, उनका भी तो स्ट्रक्चर एक है, उनका भी अलग अलग तरीके का नस्ल है। और जो अलग अलग हमारे यहाँ कल्चर हैं, वो एक मान के चले, भाषाएँ हैं, ये मान के चले वो विकास क्रम में अलग अलग तरीके की नस्लें पैदा हुई हैं। इसलिए हमारी संस्कृति में विरासत है, अनेकता में एकता है, एक नस्ल नहीं है। जो एक थोपने का आरएसएस कोशिश कर रहा है, ये कभी होगा नहीं। हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान, एक भाषा, एक राष्ट्र, ये जो सब आरएसएस थोपने की कोशिश कर रहा है, थोपेगा नहीं कभी। इसलिए हमारे यहाँ जो राज्य बने आज़ादी के आंदोलन में, वो भाषाओं के आधार पर बने हैं। उनका एक अपना तरीके का नस्ल है, अपना तरीके का कल्चर है, अपने तरीके का सांस्कृतिक विरासत है, अपना तरीके का एक रीति रिवाज है। इसलिए साथियों, जो नस्ल वाला पैरामीटर है, वो किसी भी तरीके से एक नस्ल के रूप में हमारे देश में फिट नहीं होता, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ करना चाहता। अब साथियों, हम धर्म के बारे में बात कर लेते हैं। भारतीय दर्शन के अंदर जो पूरा एक विकास क्रम है, उसको सावरकर एक हिंदुत्व के दर्शन में बांधना चाहते हैं। मगर हमारे देश का जो विकास क्रम है, उसमें इतनी सारी विविधताएँ हैं, उसको किसी एक धर्म में एक विचार के बारे में नहीं बांधा जा सकता। धर्म का मूल अर्थ क्या है? धर्म का मूल अर्थ है जीवन जीने की पद्धति का नियम। जीवन जीने की पद्धति के जो नियम है, वो धर्म है। कुल मिला के धर्म का मतलब है कि मनुष्य के दिमाग को कंट्रोल करने की थ्योरी। मनुष्य के दिमाग को, मस्तिष्क को कंट्रोल करके पीढ़ी दर पीढ़ी अपनी तरीके की जीवन जीने की पद्धति को जीने के लिए मजबूर करके रखना, ये है धर्म। और धर्म एक बार फंसाने के बाद उसको सर्कल से बाहर निकलने नहीं देता। धर्म यह सुनिश्चित करके रखता है कि ये मनुष्य का दिमाग जो उसके धर्म में आ गया है, ये किसी भी तरीके से उसके कंट्रोल से बाहर निकल ना जाए। उसके लिए धर्म के ठेकेदार पूरा ध्यान रखते हैं और उसकी चेतना को बांधने के लिए नई नई चीजों का इजाद करते रहते हैं। इसलिए विकास क्रम में धर्म के अंदर बहुत सारी नई नई चीजों का इजाद होता है। हमारे देश के अंदर हम भारतीय दर्शन को देखते हैं तो आर्यों की एक संस्कृति है जो अपने तरीके की एक जीवन जीने की पद्धति है। जो जीवन जीने की पद्धति धर्म के नाम से वो हमारे पूरे भारतीय दर्शन के ऊपर थोपना चाहते हैं। जैसे मैंने बताया कि इस धरती पर आर्य थे और अनार्य थे। आर्यों के आने के पहले यहाँ एक संस्कृति थी, उस संस्कृति का अपना एक धर्म था।
धर्म का मतलब भगवान से नहीं है, ईश्वर अल्लाह से नहीं है, धर्म का मतलब जीवन जीने की पद्धति से है। भगवान तो आदमी के दिमाग को कंट्रोल करने के लिए पैदा किए गए, शक्तियाँ ये मनुष्य के दिमाग को कंट्रोल करने के लिए पैदा की गई हैं। मैं आगे और विस्तार से समझाऊँगा। इतने सालों के बाद आज भी हम जो आदिवासी इलाके हैं, जब उनमें जाते हैं, उनको देखते हैं, तो उनका आज भी अपना जीवन जीने का पद्धति अलग है, उनका देवी देवता अलग है, उनका पूरा जीवन, रहन सहन, शादी विवाह करने के तरीके, सब तरीके बिल्कुल भिन्न हैं। उनका अपना तरीके का एक कल्चर है, उनका अपना एक भाषा है। अगर एक बड़े भूभाग पे आप देखेंगे आदिवासी कल्चर को, तो जो गोलवलकर ने पांचों शर्तें बताई हैं, वो पांचों शर्तें वो वो पूरी करेंगे। आप आदिवासी इलाके में जाएंगे तो पांचों शर्तें पूरी करेंगे। तो क्या वो एक राष्ट्र, अलग राष्ट्र है? इस तरीके के बहुत सारे कल्चर हमारे देश के अंदर है। हमारे विकास क्रम में चार्वाकों का भौतिकवादी दर्शन है, उनका जीवन जीने का पद्धति अलग है, उसमें ईश्वर अल्लाह भगवान कोई है ही नहीं है। गौतम बुद्ध का दर्शन है जो वेदों को नहीं मानते, महावीर का दर्शन है, उनका जीवन जीने का पद्धति अलग है, उनका रीति रिवाज पूरा अलग है। हम सिख धर्म के बारे में बात कर लेते, उनका भी जीवन जीने का पद्धति भिन्न है। वो हिंदू धर्म का जीवन जीने का पद्धति को नहीं मानते हैं। आप पूरा जो अलग-अलग भाषाओं के कल्चर हैं, उनका कल्चर के रूप में उनका जीवन जीने का पद्धति बिल्कुल अलग है। इसलिए एक धर्म वाला कॉन्सेप्ट कहीं से कहीं तक लागू नहीं होता। एक तरीके की जीवन जीने की पद्धति को थोपा नहीं जा सकता। जो आर्यों का ब्राह्मणवादी दर्शन है, वही धर्म हमारा मूल धर्म है, उसी में सबको समाहित होना है। ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं चलेगा। अब हम संस्कृति के बारे में बात कर लेते हैं। संस्कृति क्या है? जैसे गोलवलकर समझाते हैं, ये रीति रिवाज, परंपरा, साझा विरासत, जीवन के जो जीते हुए जो उनके अनुभव हैं, अच्छे अनुभव, बुरे अनुभव, इनसे जो जो चीज पैदा होता है उसको संस्कृति कहते हैं। तो संस्कृति क्या है? रीति रिवाजों से पैदा हुई एक सांस्कृतिक परंपरा है। धर्म क्या है? धर्म मनुष्य के जीवन जीने की पद्धति को चलाने के नियम है। धर्म के नियमों से संस्कृति बनती है और धर्म संस्कृति मिलाकर के एक नस्ल बनती है। हमारे देश में कितने तरीके की संस्कृति है, जितनी तरीके की भाषाएं हैं, कल्चर है, रहन सहन है, उतनी तरीके की संस्कृति। हमारे देश में अभी पंजाबियों की एक अलग संस्कृति है, राजस्थानी कल्चर एक अलग है, उत्तर प्रदेश का अपना कल्चर अलग है।
तमिलनाडु का अपना कल्चर एक अलग है, कर्नाटका का अपना एक संस्कृति अलग है, आंध्र प्रदेश का अपना संस्कृति अलग है, तमिलनाडु का अपना संस्कृति अलग है। इतनी सारी संस्कृतियाँ हैं हमारे देश में। एक संस्कृति कैसे थोप सकते हो आप? या आपने कह दी कि हमारे राष्ट्र में तो एक ही संस्कृति है बस, आपके कहने से हो गया कि एक ही संस्कृति है। यहाँ पे इतनी सारी संस्कृतियाँ हैं, इतनी सारी संस्कृतियों को मिला के राष्ट्र बनता है। इसलिए किसी एक संस्कृति को नहीं थोपा जा सकता है। इसलिए एक तरीके की धर्म, एक तरीके की संस्कृति, भारत का जो भूभाग पर रहने वाला समाज है वो आज तो किसी भी रूप में स्वीकार नहीं कर सकता है। आप उनको बेवकूफ बना सकते हो, गुमराह कर सकते हो थोड़े दिन, मगर जब उनकी चेतना खुद की, जैसे आप कहते हैं कि हिंदुओं की चेतना जगा दी आपने, जब किसी क्षेत्र के उनके कल्चर की चेतना जागती है तो हिंदू की चेतना से ऊपर उनकी वो चेतना होती है, भले वो हिंदू होते हैं। इसलिए हमारे देश के अंदर एक संस्कृति किसी भी रूप में नहीं थोपी जा सकती है। इस बात को भी हमको अच्छी तरीके से ध्यान रखना है। अब अंतिम साथी है वो है भाषा। भाषा तो उन्होंने बहुत आराम से कह दिया, प्राकृतिक भाषा थी, उससे संस्कृत पैदा हुई, संस्कृत से बहुत सारी हमारे देश में तेरह चौदह भाषाएँ पैदा हो गई। इसलिए जो है सारी जो भाषाएँ ये संस्कृत की पुत्री हैं, इसलिए सारी जो है हमारी जो आर्यों की एक ही भाषा थी, तो उसी में जो तेरह चौदह भाषा पैदा, उसी में भी तो हिंदी है। अब आप हिंदी को पूरे देश के ऊपर कैसे थोप दोगे? संस्कृत भाषा से भी हिंदी भी पैदा हुई हमने मान ली, बाकी सारी भाषाएँ संस्कृत भाषा से पैदा हुई हैं, तो आप सबके ऊपर हिंदी कैसे थोप देंगे? जो उनका जैसे भोजपुरी भाषा, भोजपुरी जो उनका कल्चर है, भोजपुरी भाषा जो है उनके ऊपर आप हिंदी कैसे थोप देंगे? संस्कृत तो ब्राह्मणों की भाषा थी, जनता की भाषा कभी थी नहीं। यही कारण से तो इतनी सारी भाषाएँ पैदा हुई नहीं हमारे देश के अंदर। या पंजाबियों की पंजाबी भाषा है तो उसको आप हिंदी कैसे थोपोगे? हिंदी भाषी राज्यों में तो हिंदी थोपी जा सकती है। उत्तर प्रदेश में हिंदी भाषी जो राज्य है उनके अंदर हिंदी बोली जाती है, उसमें कोई समस्या नहीं है। तमिलनाडु में जाओगे उनकी अलग भाषा तमिल है, केरल में जाओगे उनकी भाषा मलयालम है, कर्नाटक में जाओगे वहां कन्नड़ है, महाराष्ट्र में आओगे वहां मराठी है, गुजरात में जाओगे वहां गुजराती है। तो भैया इतनी सारी जो भाषाएँ हैं, ये एक भाषा, और ये सारे स्टेट क्या हिंदी भाषा को अपना करके अपना मूल स्वरूप को खो देंगे और छोड़ देंगे? क्या आज की तारीख में जो गुजरात के लोग हैं गुजराती भाषा बोलना खत्म कर सकते हो? या गुजराती कल्चर से अपने आप को बाहर निकाल सकते हैं? वो इस कल्चर में भी रहेंगे मगर गुजराती कल्चर उनका खत्म नहीं होगा।
इसी तरीके से कोई के, केरल वाला है वो, वो उसका जो कल्चर है वो मलयाली भाषा उसकी खत्म नहीं होगी। इस तरीके से जो तमिल हैं उनकी तमिल भाषा उनका जो तमिल कल्चर है वो खत्म नहीं होता। उसमें रहन सहन पहनने की वेशभूषा सब कुछ शामिल है। विकास क्रम में कैसे जिनका जिस चीज़ का ज़रूरत खत्म हो जाता है वो चीज़ स्वतः डेड हो जाती है। ये विकास क्रम का सिद्धांत समझाता है और विकास क्रम के सिद्धांत को न सावरकर मानते हैं न गोलवलकर मानते हैं। यही सबसे बड़ा इस पूरा दर्शन का सबसे बड़ा कमी है। संस्कृत भाषा एक समय बोली जाती थी, लिखी जाती थी आर्यों के द्वारा, ये कहा गया। तो क्या केवल संस्कृत भाषा थी हमारे देश में? हिंदी पैदा हुई, ये कहा गया कि हिंदुओं की भाषा हिंदी है, तो हिंदी तो देश भर की भाषा नहीं है, ये मैं आपको बता चुका हूं। मगर अभी हिंदी का क्या हाल है, अब हिंदी की बात कर लेते हैं। हमारे देश के अंदर हिंदी भाषा जो नई पीढ़ी है वो हिंदी भाषा पूरी तरीके से भूल गया हो, आती नहीं उसको। और क्यों नहीं आती? ये विकास क्रम का परिस्थिति का कारण है। क्योंकि जब आप कल्चर दुनिया स्तर पर जुड़े हैं, अर्थव्यवस्था दुनिया स्तर पर जुड़ रही है, अर्थ संबंध दुनिया स्तर पर जुड़ रहे हैं, टेक्नोलॉजी आ गई है, कंप्यूटर आ गया, कंप्यूटर की भाषा अंग्रेजी है दुनिया में बोली जाने वाली। यदि आपको किसी दुनिया के कनेक्शन में जाना है, नौकरी करनी है, तो आपको वहां जाकर के अंग्रेजी बोलना नहीं आता तो आप कहीं जा नहीं सकते हो। इसलिए अंग्रेजी भाषा अति आवश्यक हो गई है। इसलिए हमारे देश के जो आरएसएस के लोग हैं, बीजेपी के नेता हैं, अपने बच्चों को कॉर्बल कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाते हैं, या तो वो अपने बच्चों को विदेशों में पढ़ाते हैं। सारे बड़े-बड़े नेताओं के बच्चे विदेशों में पढ़ते हैं इंग्लिश मीडियम से, वहाँ हिंदी नहीं है, संस्कृत नहीं है। तो ये जरूरत है, विकास क्रम में हिंदी से ज्यादा जरूरत अभी अंग्रेजी का हो गया, इसलिए हिंदी का उपयोगिता कम हो गया। जिसका उपयोगिता कम होता है उसका अस्तित्व खतरे में आ जाता है। इसलिए अभी आप देखेंगे कि हिंदी का हिंदी जो है अब उसका खुद का अस्तित्व खतरे में है और आने वाले 50 साल में 3-4 पीढ़ियों में हिंदी लगभग संस्कृत जैसी हो जाएगी। हिंदी का वजूद बहुत ज्यादा कमजोर हो जाएगा, खत्म सा हो जाएगा। और इसको आरएसएस चाहे जितनी कोशिश कर ले, इस पूरे विकास क्रम को रोक नहीं सकता। जैसे ही आप रोकेंगे वैसे ही पूरा समाज पिछड़ जाएगा। पूरा समाज दुनिया के साथ जो चल रहा है, विकास करा, उस विकास क्रम से बाहर हो जाएगा। अभी लोग कह रहे हैं हिंदी पढ़ानी है, पढ़ा लो बच्चों को हिंदी। और मैं कह रहा हूं कि जो हिंदी की बात आरएसएस कर रहा, सबसे पहले बीजेपी आरएसएस के नेताओं को हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़वाओ।
यदि आप राष्ट्र राष्ट्रभक्त हो, सच्चे राष्ट्रभक्त हो, और जो भी ये वीडियो सुना, उनसे बोलो, भैया, पहले सब, सबसे पहले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और भाजपा के नेता कार्यकर्ता हैं, वो अपने बच्चों को हिंदी मीडियम स्कूल में पढ़ाएँ। यही राष्ट्रवाद होगा उनका भाई, वो सच्चे राष्ट्रवादी होंगे। और वो नहीं पढ़ा रहे, अपने बच्चों को कार्मल कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ा रहे, और गरीब आदमी को कह रहे तू हिंदी मीडियम से पढ़ तो हिंदी हिंदू हिंदुस्तानी बन तो वो उस आदमी को बेवकूफ़ बना रहे उस आदमी के साथ देश की जनता के साथ धोखा कर रहे और ये समझ लेना कि देश की जनता या देश का आदमी बेवकूफ़ बनेगा नहीं। इसलिए विकास क्रम में उपयोगिता बहुत महत्वपूर्ण है। मैं आपसे कह रहा हूं, ट्राई कर लो, दस तक हिंदी लिखवा लो। आज का जो तीस साल तक, पैंतीस साल तक, चालीस साल तक का युवा है, उससे दस तक हिंदी में हिंदी लिखवा लो। आप ट्राई कर लीजिए, दस लोगों से लिखवाएगा तो शायद एक लिख पाएगा, नौ नहीं लिख पाएँगे। आपके जो बीस साल तक के बच्चे हैं, जो जो पढ़े लिखे बच्चे हैं, जो अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हैं, उनसे तुम दस तक या बीस तक हिंदी में गिनती पढ़वा लो, हिंदी में गिनती पढ़वा लो, इकनी एक, दोनी दो, तिरका तीन, चौको चार, पंचे पांच, ये वाला आपको दस में से दस के दस बच्चे ये नहीं पढ़ पाएँगे। वो हिंदी ये बोल के सब पे थोपना चाहते हैं, तो देश को बनेगा, देश के देश नष्ट हो जाएगा। यदि आप स्कूलों में अंग्रेजी पढ़ाना बंद कर देंगे, जो करने की कोशिश कर रहा है देश का युवा जो आज पढ़ लिख करके जो कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर का इंजीनियर बन रहा है, जो दुनिया के दूसरे देशों में जाकर के वो नए नए आविष्कार कर रहा है, वो कैसे जाएगा जब उसको अंग्रेजी नहीं आएगी? जो पूरा देश का स्ट्रक्चर है, आर्थिक स्ट्रक्चर है, जिसको इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, जिसको टेक्नोलॉजी समझनी है, जिसको कंप्यूटर की लैंग्वेज पढ़नी है, वो क्या हिंदी में पढ़ेगा भाई या संस्कृत में पढ़ेगा? वो तो अंग्रेजी में पढ़ेगा ना। तो इस तरीके से तथ्यात्मक तार्किक शब्द हैं जो हमारा एक भाषा वाला कल्चर है ही नहीं है, वो एक भाषा वाला हिंदी वाला कल्चर हो ही नहीं सकता, जो मैं आपको अच्छी तरीके से समझा रहा हूं। इसलिए साथियों इतना काफी है जो मैंने तथ्य रखे हैं। मुझे उम्मीद है कि आप इस बात को समझ गए होंगे कि आरएसएस का जो ये पांच आधार हैं, ये पांचों आधार का राष्ट्र बनाने का जो हमारे देश पे थोपना चाहता है, ये पांचों आधार गलत हैं। और थ्योरी का तो, तो जितने भी नस्ली राष्ट्र बने थे उनका थ्योरी यही होता है। जैसे मैंने बताया कि आज की तारीख में आदिवासी बेल्ट में एक आदिवासी जो बड़ा हिस्सा होगा उसमें आपको ये पांचों तत्व मिल जाएंगे। अलग अलग जो जो कल्चर है, जैसे मान के चलो आप तमिल तमिलनाडु चले गए तो तमिलनाडु के अंदर भी ये पांचों कल्चर मिल जाएंगे। तो क्या तमिलनाडु अलग देश बना देंगे हम?
तो इस तरीके से जो ये पाँच जो कारक है, वो थ्योरेटिकल ठीक है, मगर थ्योरी फिजिकली जो ये कह रहे हैं हमारे देश पे लागू होती है, ये ये हमारे देश पे लागू नहीं होती। इसलिए हमारे देश की राष्ट्रीयता एक धर्म के आधार पर, एक नस्ल के आधार पर हमारे देश के ऊपर थोपी नहीं जा सकती है। इसलिए हमारे देश के अंदर धर्मनिरपेक्ष की अवधारणा से ही राष्ट्र बनेगा। धर्मों को अलग रखेंगे, राजनीति को अलग रखना है और हमारे कल्चरों को संघीय ढांचा होगा, जिस ढांचा को आज आरएसएस तोड़ रहा है, भारतीय जनता पार्टी तोड़ रही है। संघीय ढांचा होगा, सबके अपने कल्चर होंगे, सबकी अपनी संस्कृतियाँ होंगी, उन संस्कृतियों का रिस्पेक्ट होगा और उस संस्कृतियों का संरक्षण भी होगा, उन भाषाओं का संरक्षण भी होगा और सब लोग मिला करके एक बड़ा राष्ट्र बनेंगे। अलग अलग राज्यों का एक संघ, ये राष्ट्र बनेगा भारत। इसलिए ये विविध विविधता वाला राष्ट्र है। इस थ्योरी से राष्ट्र बनाने जाएँगे तो हमारे यहाँ कम से कम पंद्रह बीस राष्ट्र बन जाएँगे, जो गोलवलकर जी ने थ्योरी बताई। तो पंद्रह बीस राष्ट्र बनाने क्या देश को तोड़ना है? तो देश को जोड़ने वाली एक ही विचारधारा है, वो है धर्म निरपेक्षता का सिद्धांत, और जो हमारा संघीय ढांचा है उसी से संविधान का जो राज्य है उसी से हमारा देश एकजुट रहेगा, देश की एकता बनेगी, हम सब लोग मिलकर विकास करेंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का जो नस्ली चेतना का विचारधारा है, इससे राष्ट्र टूटेगा, बर्बाद होगा, आपसी में लड़ाई होगी, एक दूसरे के दुश्मन बनेंगे, जो अभी देश में चल रहा है। बहुत सारी ढेर सारी विकृतियाँ पैदा हुई हैं, आगे और सारी विकृतियाँ पैदा होंगी। कुल मिलाकर के राष्ट्र को पचास सौ साल पीछे फेंक दोगे, इसके अलावा और कुछ नहीं होगा। तो मैं अपनी अब बात खत्म करता हूं। मुझे उम्मीद है कि जो मैंने सारे तथ्यों को समझाया आप समझ गए होंगे, और एक अच्छा भारत बनाने के लिए अच्छी तरीके की जो विचारधारा उसको समर्थन करने के लिए देश की जनता को आगे आना चाहिए। ये मेरा आह्वान है। यदि आप जागरूक नागरिक हैं, यदि आप दिमाग, दिल दिमाग को तर्क करने की शक्ति रखते हैं, तो आपको ये सारे तर्क से जो बात मैंने समझाई है, यदि ये समझ में आ जाती है तो आपको इन गलत अवधारणाओं का, गलत राजनीति का, गलत तरीके के सिद्धांतों का विरोध भी जोरदार तरीके से करना चाहिए। तभी हम बचेंगे, हमारा राष्ट्र बचेगा, हमारे बच्चे बचेंगे, हमारी आने वाली नस्लें बचेंगी। तो इसी आशा उम्मीद के साथ कि आप सारी बात को समझ गए होंगे, मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। आपसे निवेदन ये करता हूँ कि यदि आपने इस जो लोकसभा की सीरीज इसके पहले के वीडियो नहीं देखे हों तो सारे वीडियो ईयरफोन लगा करके अच्छी तरीके से पूरे वीडियो सुने, सारी विचार विचारधारा आपको आईने की तरह स्पष्ट हो जाएगी।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करा लें, शेयर कराने में बहुत सहयोग करें। और हमने छः किताबें लिखी हैं, हम हम किताबें भी लिख रहे हैं साथ ही। हमारी छः किताबें प्रकाशित हो चुकी हैं। एक का नाम है राजनीति, दूसरे का नाम है राज करने का नीति, तीसरे का नाम है विचारधाराएं, चौथी का नाम है संगठन आत्म आलोचनात्मक सिद्धांत, पांचवी का नाम है वैचारिक एकता का आधार, छठवीं का नाम है बहुजन और वामपंथ। दो किताबें और जल्दी छप के आने वाली हैं, ट्रेड यूनियन आंदोलन इतिहास और चुनौतियां, कृषि और किसान इतिहास और चुनौतियां। इसके अलावा क्रांतिकारी आंदोलन पर, धर्म पर मेरी बहुत सारी किताबें आएंगी जिस पर काम चल रहा है। किताबें आपको निरंतर मिलेंगी और ये वीडियो भी आपको निरंतर मिलेंगे। आप भी सुने, अपने सारे दोस्तों को, साथियों को शेयर करें ताकि सारे लोग हमारे देश की आम जनता जागरूक हो सके। हम अपने देश को, अपने देश की जनता को, आने वाली नस्लों को, देश को बर्बाद होने से होने से बचा सकें। तो मुझे उम्मीद है साथियों, मैं अपनी बात यहीं ख़त्म करता हूँ। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you साथी, धन्यवाद, thanks. मिलते हैं अगले वीडियो। Thanks.